आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ पौष्टिकता और स्वाद से भरपूर लड्डू की रेसिपी, जिसके नियमित सेवन से आप हजारों रोगों को अपने शरीर से कोसों दूर कर सकते हैं, क्योंकि ये लड्डू आपको फिज़िकली और मेंटली इतना मजबूत कर देते हैं कि छोटे-मोटे रोगों को तो पास में भी नहीं फटकने देते। और सबसे ख़ास बात यह है कि इन्हें बनाना भी बहुत आसान है और इसका हर सामान लगभग हमारे घर में रहता ही है। और सच मानिए, जहाँ बच्चे लड्डू वगैरह खाना पसंद नहीं करते वो भी ये लड्डू मांग मांग कर खाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये सुपर हैल्दी और टेस्टी लड्डु बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भी ना भूलें। इम्यूनिटी बूस्टर लड्डू बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 50 ग्राम मूंगफली ली है। तो आप चाहें तो सारी चीज़ें जो हम ले रहे हैं वो ग्राम्स में ले लें या फिर कोई भी कटोरी या कप का मेज़रमेंट सेट कर लें। और 50 ग्राम ही हम ले लेंगे काजू। तो दोनों चीज़ों को मैंने समान मात्रा में लिया है। और तीसरा मैंने ली है बादाम, तो ये भी मैंने 50 ग्राम ही ली हैं। साथ ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ खसखस यानी कि पॉपी सीड्स, जिसे पोस्ता दाना भी कहते हैं, तो ये मैंने 20 ग्राम ली है, या चम्मच से देखें तो दो बड़े चम्मच पॉपी सीड्स ले लें। इसके अलावा हम लेंगे खरबूजे के बीज, तो 30 ग्राम मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं, बहुत ही हैल्दी होते हैं ये। साथ ही हम लेंगे 20 ग्राम सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल की जगह आप काले तिल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लड्डुओं के स्वाद को बढ़ाने के लिए साथ ही ये काफ़ी हैल्दी होता है, इसलिए हम लेंगे 30 ग्राम सूखा नारियल। तो जो ब्राउन कलर का गोला आता है उसको कद्दूकस करके ले सकते हैं या फिर रेडीमेड इस तरह से ड्राई कोकोनट आता है वो ले सकते हैं। इसके अलावा एक बहुत ही सुपर हेल्दी चीज़ हम लेने वाले हैं जो खाने में भी बहुत टेस्टी होती है और इन लड्डुओं को भी काफ़ी टेस्टी बनाएगी। तो 50 ग्राम हम लेंगे फूल मखाने। तो ये तो ऐसे भी आप रोस्ट करके खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो इन्हें हम ज़रूर शामिल करेंगे। तो चलिए अब हम एक एक करके इन चीज़ों को ग्राइंड करेंगे। तो सबसे पहले ले लेते हैं ग्राइंडर जार, और इसमें मैं क्या करती हूँ कि जो भी हार्ड चीज़ें हैं यानी जो मोटी चीज़ें हैं वो एक साथ ग्राइंड कर लेंगे, तो वो इजीली इसमें ग्राइंड हो जाएगी। तो इसमें हम डाल देंगे बादाम, साथ ही डालेंगे काजू और मूंगफली। तो इन तीनों चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेते हैं और इनका फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा हम दरदरा रखेंगे तो लड्डू देखने और खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो इस पाउडर को हम एक प्लेट के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
तो सारी चीज़ों को मैं एक साथ ही ग्राइंड करके फिर इन्हें रोस्ट करूँगी। आप चाहें तो पहले इन सारी चीज़ों को एक एक करके रोस्ट कर लें और फिर ग्राइंड कर लें, लेकिन वो प्रोसेस थोड़ी लंबी हो जाएगी। अब हम दोबारा ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें सॉफ्ट चीज़ों को एक साथ ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ऐड कर लेती हूँ फूल मखाने और साथ में ही ये खरबूजे के बीज भी काफ़ी सॉफ्ट होते हैं तो ये भी मैं ऐड कर लूँगी। बाकी बचा तिल और पोस्ता दाना यानी खसखस वो मैं साबुती ऐड करूँगी। तो इन दोनों चीज़ों को भी मैंने ग्राइंड करके ले लिया है, तो इन्हें भी निकाल लेते हैं प्लेट के अंदर। तो जिन चीज़ों को हमें ग्राइंड करना था उन चीज़ों को हमने ग्राइंड करके ले लिया है। तो अब हम ले लेते हैं एक बड़ा पैन या फिर कढ़ाई और इसके अंदर डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच घी। तो यहाँ पर घी का इस्तेमाल आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, घी खाने में कोई बुराई नहीं है, घी भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे और ये जो पाउडर हमने बनाया है उसे पैन में डालेंगे और साथ में ही जो खसखस हमने साबुत रखी थी वो ऐड कर लेते हैं और तिल भी डाल लेते हैं। तो बस अब सारी चीज़ों को हम लो फ्लेम पर धीरे धीरे रोस्ट करेंगे। तो फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करनी है, लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों को रोस्ट करना है। अब मैं कह दूंगी कि ये 10 मिनट में ही लड्डू तैयार हो जाएंगे तो बिल्कुल नहीं होंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो मिश्रण हमने तैयार किया है उसे हमें लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है, तभी उसकी खुशबू स्वाद अच्छा आएगा। तो इसे आपको रोस्ट करने में लगभग 15 से 20 मिनट का समय लग जाएगा। इन लड्डुओं को बनाने के लिए मैंने जो जो चीज़ें बताई हैं और जितनी उनकी मात्रा बताई है उसके अकॉर्डिंग यदि आप लड्डू बनाते हैं तो लड्डू बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बहुत ही पौष्टिक भी बनेंगे। लेकिन फिर भी इनमें से कोई चीज़ आपके पास अवेलेबल नहीं है या कोई चीज़ आपको ज़्यादा पसंद नहीं है तो उसकी मात्रा आप कम कर सकते हैं या उस चीज़ को स्किप कर सकते हैं। दोस्तों, फूड चैनल के साथ साथ हमारा एक टेक्निकल चैनल भी है, तो यदि आप फूड रेसिपीज़ के अलावा टेक्निकल वीडियोस में भी इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल फ्यूज़न टेक को भी सब्सक्राइब कर अपना भरपूर प्यार और सहयोग दें। चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो वहां जाकर आप सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को रोस्ट करते हुए मुझे 15 मिनट हो चुके हैं और लास्ट के 1-2 मिनट मुझे और रोस्ट करना है। तो इसी स्टेज पर हम सूखा नारियल भी इसमें ऐड कर लेंगे, क्योंकि नारियल में काफ़ी ऑयल होता है तो ये बहुत ही जल्दी रोस्ट हो जाता है, इसलिए इसे लास्ट में ही ऐड करें, क्योंकि यदि नारियल ज़्यादा रोस्ट हो गया तो फिर इसमें कड़वापन भी आने लगता है और लड्डुओं का टेस्ट इससे ख़राब हो जाएगा। तो अब नारियल डालकर 1 से 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर मैं इसे और रोस्ट कर लेती हूँ। इन लड्डुओं को बनाने के लिए हमें ताज़ा नारियल का इस्तेमाल नहीं करना है, सूखे नारियल का इस्तेमाल ही करना है, क्योंकि हम ताज़ा नारियल का इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये लड्डू बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएंगे। सूखा नारियल लेंगे और जितनी भी बाकी चीज़ें हमने ली हैं वो ड्राई हैं, तो इन लड्डुओं को हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो एक ही बार में खूब सारे लड्डू बनाकर रख दें और डेली एक लड्डू दूध के साथ या फिर सुबह ब्रेकफास्ट के टाइम आप लें तो ये बहुत ही ज़्यादा हैल्दी होते हैं और ख़ासकर बच्चों को तो ये ज़रूर खिलाएं, क्योंकि आजकल बच्चे जो सारे दिन लैपटॉप, टीवी वगैरह में लगे रहते हैं, उनकी आँखों के लिए तो ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। और इस लॉकडाउन में तो हम भी घर बैठे-बैठे काफ़ी सारी मूवीज़ और सीरियल्स देख रहे हैं, तो ये हमारे लिए भी ज़रूरी है। अब ये नारियल भी रोस्ट हो चुका है और जैसे ही सारी चीज़ें रोस्ट हो जाती हैं अच्छे से तो बहुत ही अच्छे इसमें से खुशबू आने लगती है। तो अभी इस पैन को मैं रख देती हूँ साइड में और एक दूसरा पैन लेंगे और इसके अंदर एक से दो चम्मच घी गरम कर लेंगे। और अब जैसे ही घी मेल्ट होता है हम इसके अंदर डालेंगे गुड़। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम गुड़ लिया है और गुड़ को इस तरह छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है ताकि ये इजीली मेल्ट हो जाए। गुड़ की मात्रा मैंने जितनी बाकी चीज़ें ली हैं उसके अकॉर्डिंग एकदम परफेक्ट है। इससे लड्डू ना ही बहुत ज़्यादा मीठे होंगे और ना ही कम मीठे, लेकिन आपको जितना कम या ज़्यादा मीठा पसंद है उसके अकॉर्डिंग गुड़ की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गुड़ को भी हमें लो फ्लेम पर ही ऐसे मेल्ट करना है, बिल्कुल भी ज़्यादा ना पकाएं क्योंकि हमने पानी वगैरह नहीं डाला है। तो यदि ज़्यादा फ्लेम हाई कर दी तो गुड़ बहुत ही जल्दी जलने लगेगा। तो लो फ्लेम पर ही ये दो से तीन मिनट में इजीली मेल्ट हो जाएगा। तो देखिए कैसे आसानी से ये मेल्ट हो रहा है। यदि हम पानी डालकर गुड़ को पकाएंगे तो फिर जो लड्डू होंगे वो बहुत ही हार्ड हो जाएंगे, इसलिए हमने इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। गुड़ काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो गया है और जैसे ही मेल्ट हो जाता है इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। फटाफट से जो मिश्रण हमने तैयार किया है उसमें ये पिघला हुआ गुड़ डाल देंगे। और साथ ही फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटे चम्मच इलायची का पाउडर। और यदि आपको लड्डुओं में काली मिर्च का पाउडर पसंद है तो आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर गुड़ को हम फटाफट से मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं क्या करती हूँ कि दोबारा गैस का फ्लेम ऑन करके लो रखूँगी। लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि यदि ये जो पाउडर चीज़ें हैं वो ठंडी हो गई तो फिर गुड़ भी इसमें ठंडा हो जाएगा और इजीली मिक्स नहीं हो पाएगा। तो एक बार हम गैस का फ्लेम ऑन करके लो फ्लेम पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जैसे ये मिक्स हो जाता है हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके पैन को नीचे उतार देंगे। हाथों को पहले घी से ग्रीस करेंगे और क्योंकि मिश्रण गर्म है तो हम पानी लगाते हुए हाथों पर ये लड्डू बनाएंगे तो लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाएंगे और हमारे हाथ भी नहीं जलेंगे। पहले ये जो मिश्रण है उसका ऊपर ऊपर का हिस्सा उतारते हुए हम लड्डू बना लेंगे तो इससे लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, क्योंकि जो नीचे का मिश्रण होता है वो जल्दी से ठंडा नहीं होता है। तो हल्के गर्म मिश्रण में ही फटाफट से लड्डू तैयार कर लें। तो इस तरह से छोटे-छोटे लड्डू बनाकर तैयार कर लें तो ये देखने में भी अच्छे लगेंगे और एक टाइम में एक लड्डू आप ले सकते हैं।
अब दोबारा हम हाथों पर पानी लगा देंगे और ऊपर से मिश्रण उठाते जाएंगे और इसका लड्डू बनाते जाएंगे। तो मिश्रण नीचे से गर्म रहता रहेगा और पैन भी अभी हल्का गर्म है। तो इस तरह फटाफट हम छोटे-छोटे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे। और आप चाहें तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए फैमिली मेम्बर्स की हेल्प ले सकते हैं, तो बहुत ही जल्दी और फटाफट ये लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे सुपर हैल्दी और टेस्टी, देखने में भी ये बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, इम्यूनिटी बूस्टर लड्डू बनकर तैयार हैं। ज़रूर से आप इन लड्डुओं को अपनी डाइट में शामिल करें, छोटे हों या बड़े हों सबको खिलाएं और अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं। और ये देखिए इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा बढ़िया है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये हैल्दी लड्डू की रेसिपी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और उसे भी शेयर करें। और मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।